हेलो ऑल, इस वीडियो में हम देखते हैं कि Prepaid Expenses और Outstanding Expenses की एंट्रीज हम कैसे करते हैं। अब एक्सपेंसेस की तो हमने एंट्री कर ही ली। हमने क्या की थी एक्सपेंसेस की एंट्री? एक्सपेंसेस नॉमिनल अकाउंट होता है, एक्सपेंसेस डेबिट टू कैश। ये एंट्री हम पहले ही सीख चुके हैं। अब प्रीपेड एक्सपेंस क्या होता है, तो पहले मैं आपको सारा बता देता हूँ एक्सपेंसेस का क्लासिफिकेशन क्या होता है। एक्सपेंसेस तीन तरह के होते हैं। स्पेंड भी कर दिया, स्पेंड भी कर दिया और पे भी कर दिया। तो स्पेंड भी कर दिया, पे भी कर दिया, तो इसकी एंट्री ये वाली हो गई, एक्सपेंसेस डेबिट टू कैश। उसके बाद स्पेंड कर दिया लेकिन पे नहीं किया। जैसे कि आप होटल में ही खाना खाने जा रहे हो, आपने क्या किया, सौ रुपये खर्च भी कर दिए और सौ रुपये पे भी कर दिए, तो सीधी सी बात है, एक्सपेंसेस डेबिट टू कैश। उसके बाद आपने क्या है, सौ रुपये स्पेंड तो कर दिए लेकिन अभी पे नहीं करे। तो जब पे नहीं किए, पे नहीं किए तो क्या करोगे? पे जो जो खर्च जो खर्चा हम कर देते हैं और पे नहीं करते उसको हम क्या बोलते हैं? Outstanding expenses. या फिर एक और चीज है एक्सपेंसेस ड्यू। या फिर एक और एक्सपेंसेस है एक्सपेंसेस एरियर्स। ठीक है, तो आउटस्टैंडिंग के ये नाम होते हैं। आउटस्टैंडिंग जो वर्ड होता है उसका मतलब आउटस्टैंडिंग भी होता है, ड्यू भी होता है और एरियर्स भी होता है। इन तीनों का मतलब एक ही होता है। तो अब इस आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस की आप एंट्री कैसे करोगे? तो जब देखो Outstanding Expenses हैं, आपको पता है ये आपकी लाइबिलिटीज हैं। तो जब ये आपकी लाइबिलिटीज हैं तो लाइबिलिटीज हमको पता है क्रेडिट होती हैं। लाइबिलिटीज हमेशा क्रेडिट होती हैं। और एक चीज और बता देता हूँ, देखो पाँच चीजें होती हैं। पाँच चीजें होती हैं, एक तो एसेट्स होती हैं, एक एक्सपेंसेस होते हैं, और एक लाइबिलिटीज होती है, और एक कैपिटल होती है, और एक रेवेन्यू होती है। रेवेन्यू बोलो या फिर इनकम बोलो। तो एसेट्स और एक्सपेंसेस हमेशा डेबिट होते हैं और लाइबिलिटी, कैपिटल और रेवेन्यू हमेशा क्रेडिट होते हैं। तो अब आपने यहाँ पे क्या देखा है, लाइबिलिटीज तो हमेशा क्रेडिट होती हैं, तो इसका मतलब क्या है, Outstanding Expenses क्रेडिट होने चाहिए। तो Outstanding Expenses को मैं क्रेडिट कर देता हूँ एंट्री में। तो क्या लिखूँगा, टू Outstanding Expenses. और अब मैं डेबिट किसको करूँगा, डेबिट एक्सपेंस को करूँगा।
Expense account debit to outstanding expenses. Suppose यहाँ सौ रुपये अमाउंट था तो एंट्री हो जाएगी ये ये expenses debit to outstanding expenses account. अब देखो एक्सपेंसेस कुछ भी हो सकता है, सपोज सैलरी ही है, सपोज आपकी सैलरी ही है, तो अगर सैलरी आउटस्टैंडिंग है तो क्या करोगे आप, salary account debit to salary outstanding account. Rent अगर आउटस्टैंडिंग है तो rent debit to rent outstanding account. Interest outstanding है तो interest debit to interest outstanding account. तो ये आपकी Outstanding Expenses की एंट्री होती है। और तीसरे तरह के एक्सपेंसेस आप क्या क्या बोलोगे, आपने खर्च नहीं किए लेकिन पे कर दिए, ठीक है। यानी कि आपने क्या किया, होटल में सौ रुपये उसको दे आए और खाना नहीं खाया और बोला कि तीन दिन बाद आके खाएँगे या कल खा कल आके खाएँगे। तो यानी कि आपने खर्चा नहीं किया लेकिन उसको पे कर दिया। तो जब खर्चा नहीं किया उसको पे कर दिया, ये क्या होता है हमारा, इसको हम बोलते हैं Prepaid Expenses या फिर एक्सपेंसेस पेड इन एडवांस, ठीक है। अब Prepaid Expenses हमको पता होना चाहिए, क्या पता होना चाहिए, Prepaid Expenses होते हैं एसेट्स, और जब ये एसेट्स होते हैं तो एसेट्स हमेशा डेबिट होती है। तो Prepaid Expenses की एंट्री क्या हुई, Prepaid Expenses की एंट्री होगी आपकी prepaid expenses account debit to expenses account. और मान लो ये सौ रुपये ही है तो सौ रुपये से आपकी एंट्री हो जाएगी, ठीक है। जैसे रेंट ही है, अगर रेंट की ही बात करो, रेंट प्रीपेड है तो क्या करोगे आप, prepaid rent debit to rent account. Prepaid salary है तो prepaid salary debit to salary account. तो इस तरीके से कोई भी एक्सपेंस जब प्रीपेड होता है तो प्रीपेड को हम डेबिट करते हैं और क्रेडिट किसको करेंगे, उस एक्सपेंस को करेंगे। तो ये देखो इस लेक्चर में आपने देख लिया एक्सपेंसेस तीन तरह के होते हैं, खर्च भी कर दिया, पे भी कर दिया, खर्च कर दिया लेकिन पे नहीं किया, खर्च कर दिया पे नहीं करा तो आउटस्टैंडिंग हो गया। आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस लाइबिलिटी होता है और लाइबिलिटी हमेशा क्रेडिट होती है। और प्रीपेड एक्सपेंस क्या होता है, आपने खर्च नहीं किया लेकिन पहले पे कराए, ठीक है, यानी कि आने वाले टाइम में उसको खर्च करोगे, यानी कि अगले साल का रेंट दे दिया आपने इसी समय, है ना, या फिर अगले साल का आपने इंश्योरेंस प्रीमियम दे दिया इसी इसी साल, तो वो क्या हो गया, अगले साल का खर्चा है लेकिन इस साल पे कर दिया तो वो प्रीपेड एक्सपेंस हो गया। और आने वाले खर्चे हम एडवांस में दे देते तो वो हमारी एसेट होती।
जिसपे हम क्लेम कर सकते हैं। एसेट का मतलब होता है जिसपे हम क्लेम कर सकते हैं। किसी को एडवांस दे दो और उसको बोलो कि हमें ये चीज़ यूज़ नहीं करनी है, तो पैसे हो सकता है आपको वापस मिल जाए। मतलब जिस भी चीज़ को आप क्लेम कर सकते हो वो आपकी एसेट होती है। तो इसीलिए प्रीपेड एक्सपेंस डेबिट होता है। So that is it for this lecture. Thank you.